Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था का हमारा चैप्टर पहला जो चैप्टर है, भारत का संवैधानिक विकास। और ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। आर ओ आर ओ या यू पी पी सी एस का हो पेपर या फिर ए पी एस की जो भी हाल ही में वैकेंसी निकली है, सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया था? किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935। उसके बाद देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट देगा इसमें से। देखो कितने बार क्वेश्चन पूछा गया है, R S R T S में, फिर U P P C S, फिर U P U D L D A में। देखो न जाने कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है यही क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि भारत सरकार अधिनियम 1935 में कुल तीन सौ इक्कीस धाराएं तथा दस अनुसूचियां थी। इस अधिनियम के मुख्य विशेषताएं निम्न हैं। देखो जैसे कि पहला पॉइंट दिया गया इसमें से कि केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था की गई। अब क्वेश्चन में पूछ लिया जाए अगर आपसे कि केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था किस अधिनियम के द्वारा की गई, बताएंगे हम लोग भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसी में है, एक अखिल भारतीय संघ की व्यवस्था जिसका निर्माण ब्रिटिश भारत के प्रांतों, चीफ कमिश्नर प्रांतों तथा देशी रियासतों से मिलकर बनाना था, लेकिन लागू नहीं हो सकी क्योंकि देशी रियासतों का संघ में शामिल होना वैकल्पिक था, अनिवार्य नहीं था। उसके बाद अगला पॉइंट इसमें दिया गया है, प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त कर प्रांतीय स्वायत्तता की व्यवस्था की गई जो उन्नीस सौ सैंतीस में लागू हुई। अगला पॉइंट हमारा है, प्रांतीय विधानमंडल का विस्तार किया गया। प्रांतों में ग्यारह में से छः विधानमंडलों में द्विसदनीय व्यवस्था की गई। ग्यारह प्रांतों में से छः विधानमंडलों में द्विसदनीय व्यवस्था की गई। केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों की संख्या में वृद्धि की गई। प्रांतों में मताधिकार का विस्तार किया गया। सांप्रदायिक निर्वाचन को और बढ़ाकर इसे हरिजनों तक विस्तृत किया गया। अगला पॉइंट इसी में है, वर्मा को भारत से अलग कर दिया गया इसी अधिनियम के द्वारा। एक संघीय न्यायालय उन्नीस सौ सैंतीस में एवं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की व्यवस्था की गई। शक्तियों का विभाजन तीन सूचियों में किया गया। पहली थी संघ सूची, उसके बाद राज्य सूची और समवर्ती सूची। नेक्स्ट पॉइंट इसी में है कि अवशिष्ट शक्तियाँ किसके पास थी इस अधिनियम के अनुसार? गवर्नर जनरल के पास। तो ये सारे पॉइंट कंप्लीट हो गए। देखते हैं अगला क्वेश्चन हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियाँ किसे दी गई थी? इसका आंसर हो जाएगा गवर्नर जनरल को। किसको दी गई थी? गवर्नर जनरल को।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से एक अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि जो संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी वो की गई थी उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ सैंतीस में। कब की गई? उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के द्वारा की गई थी और स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग। निम्नलिखित अधिनियमों से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ? अब यहाँ पे बताना है कौन से अधिनियम के अंतर्गत बर्मा जो था वो भारत से अलग हुआ। इसका सही आंसर हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में उल्लिखित था प्रांतीय स्वायत्तता, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, संघीय व्यवस्था या फिर ए बी सी और तीनों। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा, इसमें से जो डी नंबर ऑप्शन वो सही हो जाएगा, क्योंकि जो उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम था उसमें प्रांतीय स्वायत्तता के बारे में बताया गया था, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के बारे में बताया गया और संघीय व्यवस्था के बारे में भी बताया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस आधारित था। जो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस था वो आधारित था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर। किस पर? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर आधारित था। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए यहाँ पे। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट सुधार के नाम से भी जानते हैं। मॉन्टेग्यू भारत के सचिव थे, जबकि चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, संविधान सभा का प्रथम सत्र कब हुआ? संविधान सभा का जो प्रथम सत्र हुआ था वो हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। अब देखो इसकी जो व्याख्या की गई है, संविधान के निर्माण हेतु संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को नई दिल्ली स्थित काउंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में हुई। सभा के वरिष्ठतम सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। यह क्वेश्चन बहुत ही बार पूछा गया है कि जो संविधान सभा जो थी उसका जो अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया, तो बताएँगे हम लोग डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। वहीं पर अगर पूछ लिया जाए कि स्थायी अध्यक्ष, स्थायी अगर पूछा जाए तो बताएँगे हम लोग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। किसको? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बताएँगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, गवर्नर जनरल का पद पहली बार किस अधिनियम के अंतर्गत बनाया गया? गवर्नर जनरल का जो पद था वो बनाया गया था सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। किसके द्वारा? सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा।
सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। इस एक्ट के तहत वारेन हेस्टिंग्स बंगाल के पहले गवर्नर जनरल बने। ध्यातव्य है कि अठारह सौ तैंतीस के अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत के गवर्नर जनरल बना गया, बनाया गया था और लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल अठारह सौ तैंतीस एक्ट के तहत बने थे। अब देखो ये क्वेश्चन तो बहुत ही बार पूछा गया है। अगर पूछा जाए कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे तब बताएंगे हम लोग वारेन हेस्टिंग्स थे। वहीं पे पूछ लिया जाए कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे तब बताएंगे हम लोग लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। अब देखो वही वही क्वेश्चन जो भी हम लोगों ने पढ़ा था कि अठारह सौ तैंतीस के एक्ट के तहत लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के गवर्नर जनरल बने थे, वही क्वेश्चन देखो यहाँ पे पूछा गया है। बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था कौन से एक्ट के अंतर्गत, तो बताएंगे हम लोग सन अठारह सौ तैंतीस चार्टर अधिनियम द्वारा। किसके द्वारा? चार्टर अधिनियम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई? इसका सही आंसर हो जाएगा रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह तिहत्तर के अंतर्गत। अब देखो यहाँ पे जो इसकी व्याख्या की गई है, भारत में सर्वप्रथम रेगुलेटिंग अधिनियम सत्रह तिहत्तर द्वारा कलकत्ता बंगाल में सत्रह चौहत्तर में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। अब देखो कौन से अधिनियम के द्वारा की गई तब बताएंगे हम लोग सत्रह तिहत्तर सत्रह तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। वहीं पे पूछ लिया जाए कब हुई थी तब बताएंगे हम लोग सत्रह चौहत्तर में हुई थी। मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ का प्रमुख प्रावधान कौन नहीं है? विधान परिषदों के आकार में वृद्धि, केंद्रीय विधान परिषदों में सरकारी बहुमत, सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति, केंद्रीय विधान परिषदों में निर्वाचित सदस्यों को स्थान नहीं। तो यहाँ पे पूछा नहीं है तो इसमें जो डी नंबर ऑप्शन है वो नहीं है, जबकि विधान परिषदों में आकार में वृद्धि, केंद्रीय विधान परिषदों में सरकारी बहुमत और सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति, ये सारी विशेषताएं थी मार्ले मिंटो सुधार की। मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ के अंतर्गत केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान प्राप्त था, जिनकी संख्या बढ़ाकर सोलह से साठ कर दी गई। निम्नलिखित में कौन से अधिनियम ने ब्रिटेन में एक ऐसे नियंत्रण बोर्ड की स्थापना का प्रावधान किया जिसके माध्यम से ब्रिटिश सरकार भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के दीवानी, सैनिक और राजस्व संबंधी सभी मामलों पर पूरी तरह नियंत्रण रख सके? तो इसका आंसर हो जाएगा सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया अधिनियम। सत्रह सौ चौरासी का पिट्स अधिनियम, पिट्स इंडिया अधिनियम।
सत्रह चौरासी पिट्स इंडिया एक्ट के तहत बोर्ड ऑफ कंट्रोल नामक एक नए निकाय का गठन किया गया। नियंत्रण बोर्ड की शक्ति थी कि वह ब्रिटिश नियंत्रित भारत में सभी दीवानी, सैनिक और राज्य गतिविधियों का अधीक्षण एवं नियंत्रण करे। इस अधिनियम ने प्रशासनिक सुविधा के लिए कंपनी के राजनीतिक और वाणिज्यिक कार्यों को पृथक कर दिया। ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार बाद में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? इसका आंसर हो जाएगा चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह। अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट में गवर्नर जनरल को यह अधिकार दिया गया कि वह एक लाख रुपए भारतीय साहित्य के पुनरुत्थान और स्थानीय विद्वानों को प्रोत्साहन देने के लिए तथा विज्ञान की उन्नति के लिए खर्च करे। निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि सदस्य की अभिवृद्धि हुई? इसका आंसर हो जाएगा चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस के द्वारा। चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस के द्वारा गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में एक नए कानूनी सदस्य की वृद्धि की गई तथा वह कानूनी सदस्य लॉर्ड मैकाले था। कौन था? लॉर्ड मैकाले था। कंपनी के व्यापारिक तथा राजनीतिक कार्यों को किस एक्ट द्वारा अलग किया गया? तो इसमें से कोई भी सही आंसर नहीं दिया गया है। इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ these. क्या हो जाएगा? नन ऑफ these हो जाएगा। सत्रह तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के दोषों को दूर करने के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री पीट द पंगर ने सत्रह चौरासी में ब्रिटिश संसद में एक प्रस्ताव प्रस्तुत करवाया, जिसे पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह चौरासी के रूप में जाना जाता है। इस एक्ट के द्वारा पहली बार ब्रिटिश अधिकृत प्रदेश शब्द का प्रयोग किया गया, साथ ही कंपनी के वाणिज्यिक एवं राजनीतिक कार्यों को अलग कर दिया गया। किस अधिनियम ने पहली बार भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? इसका सही आंसर हो जाएगा इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ ने। किसने? इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ ने। इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के द्वारा वायसराय कैनिंग द्वारा कुछ भारतीयों को विस्तारित परिषद में गैर सरकारी सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अठारह सौ इकसठ के अधिनियम की प्रमुख विशेषता थी। अठारह सौ इकसठ के अधिनियम की प्रमुख विशेषता थी गवर्नर जनरल को आवश्यकता पड़ने पर अध्यादेश जारी करने का अधिकार दिया गया। ऑप्शन ए जो हमारा सही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे अठारह सौ इकसठ के अधिनियम के बारे में कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि अठारह सौ इकसठ के अधिनियम ने वायसराय को अध्यादेश जारी करने का अधिकार प्रदान किया। ऐसे अध्यादेश की अवधि मात्र छः माह होती थी। इसके अतिरिक्त इस अधिनियम के निम्नलिखित प्रावधान थे।
अगला पॉइंट इसी में है, इसके द्वारा कानून बनाने की प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत हुई। अठारह बासठ में लॉर्ड कैनिंग ने तीन भारतीयों, बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव को विधान परिषद में मनोनीत किया। नेक्स्ट पॉइंट है इसी में से, इस अधिनियम ने मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी को विधायी शक्तियाँ पुनः देकर विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत की, किंतु सभी प्रांतों को यह अधिकार नहीं दिया गया था। मद्रास और मुंबई को केवल दिया गया था। बंगाल, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और पंजाब में क्रमशः अठारह सौ बासठ, अठारह छाछठ और अठारह सत्तानवे में विधान परिषदों का गठन हुआ। इसके तहत भारत में उच्च न्यायालय क्षमता का सर्वप्रथम गठन अठारह सौ बासठ में कलकत्ता, मुंबई और मद्रास में की गई। अठारह सौ छाछठ में चौथे उच्च न्यायालय की स्थापना इलाहाबाद में हुई। अब देखो यहाँ पे कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ बनेगा। अगर पूछा जाए कलकत्ता, मुंबई या मद्रास किसी एक उच्च न्यायालय के बारे में पूछ लिया जाए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो बताएंगे हम लोग अठारह सौ बासठ में हुई और उसके बाद अठारह सौ छाछठ में हुई थी इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना। गवर्नर जनरल परिषद में वृद्धि करके पहली बार एक अलग विधायी मशीनरी निर्मित की गई। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन द्वारा। किसके द्वारा? चार्टर अधिनियम उन्नीस सौ सॉरी चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन के द्वारा पहली बार एक अलग विधायी मशीनरी निर्मित की गई थी। चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन के द्वारा पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से भारतीय स्वतंत्रताओं का अधिकार पत्र किसे कहा जाता है? भारतीय स्वतंत्रताओं का अधिकार पत्र किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा महारानी की घोषणा अठारह सौ अट्ठावन को। महारानी की घोषणा जो की थी अठारह सौ अट्ठावन में महारानी ने, उसी को कहा जाता है भारतीय स्वतंत्रताओं का अधिकार पत्र। अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम को भारतीय स्वतंत्रताओं का अधिकार पत्र कहा जाता है। इसके तहत भारत का शासन सीधे महारानी विक्टोरिया के अधीन चला गया। इस अधिनियम के निम्नलिखित प्रावधान थे। पहला प्रावधान इसमें था, गवर्नर जनरल का पदनाम बदलकर भारत का वायसराय कर दिया गया। लॉर्ड कैनिंग भारत के प्रथम वायसराय थे। कौन थे? लॉर्ड कैनिंग जो है भारत के प्रथम वायसराय थे। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगला पॉइंट है इसी, इसी में से एक नए पद भारत के राज्य सचिव का सृजन किया गया। इसमें भारतीय प्रशासन पर संपूर्ण नियंत्रण की शक्ति निहित थी। भारत सचिव की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यीय परिषद का गठन किया गया। यह एक सलाहकार समिति थी। परिषद का अध्यक्ष भारत सचिव को बनाया गया।
निम्नांकित में से किस अधिनियम द्वारा भारत में प्रतिनिधि संस्थाएँ प्रथम बार आरंभ हुई थी? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा हमारा, जो भारत में प्रतिनिधि संस्थाएँ प्रथम बार प्रारंभ हुई थी भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ द्वारा। किसके द्वारा? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ द्वारा। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ से ही संवैधानिक विकास के दौरान संसदीय प्रणाली का सूत्रपात माना जाता है। ज्ञातव्य है कि इस अधिनियम द्वारा कार्यकारिणी परिषद में विधायी कार्यों के लिए कुछ गैर सरकारी सदस्यों के लिए स्थान सुरक्षित किया गया। यहीं से भारत में पहली बार प्रतिनिधि संस्थाओं का शुभारंभ हुआ। इस अधिनियम के अंतर्गत बंगाल, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और पंजाब में क्रमशः अठारह सौ बासठ, अठारह सौ छाछठ और अठारह सौ सत्तानवे में विधान परिषदों का गठन हुआ। निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम के अंतर्गत अंग्रेजों ने भारत में पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल प्रणाली का आरंभ किया? इसमें जो सही आंसर है वो हो जाएगा हमारा भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ के द्वारा। किसके द्वारा? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ के द्वारा सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल प्रणाली का आरंभ किया गया था। भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, जिसे मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जानते हैं, द्वारा भारत में सर्वप्रथम सांप्रदायिक निर्वाचन निर्वाचक मंडल प्रणाली प्रारंभ की गई थी। भारत के लिए उच्चायुक्त के पद का सृजन किया गया। भारत के लिए उच्चायुक्त के पद का सृजन किया गया था उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के अंतर्गत। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम द्वारा लंदन में भारत के उच्चायुक्त के कार्यालय का सृजन किया गया। अब तक भारत सचिव द्वारा किए जा रहे कुछ कार्यों को उच्चायुक्त को स्थानांतरित स्थानांतरित कर दिया गया। इस अधिनियम के निम्नलिखित प्रावधान थे। अब देखो यहाँ पे जो उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम था उसके द्वारा क्या क्या चीज़ें की गई। इन्होंने प्रांतों में द्वैत शासन की व्यवस्था प्रारंभ की। इस अधिनियम द्वारा भारतीय विधान परिषद के स्थान पर द्विसदनीय व्यवस्था, राज्य परिषद एवं विधानसभा का गठन किया गया। वायसराय की कार्यकारी परिषद के छह सदस्यों में से कमांडर इन चीफ को छोड़कर तीन सदस्यों का भारतीय होना आवश्यक था। इसने सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों, यूरोपियों के लिए पृथक निर्वाचन के सिद्धांतों को विस्तारित कर दिया। इस कानून ने संपत्ति कर या शिक्षा के आधार पर सीमित संख्या में लोगों को मताधिकार प्रदान किया। इसके तहत 1926 में सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। इसने पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया।
इसके अंतर्गत उन्नीस सौ सत्ताईस में साइमन आयोग का गठन किया गया। यह आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत आया था। इसका कार्य दस वर्ष बाद जांच करने के बाद अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करना था। ये जो सारी विशेषताएं हम लोग पढ़ी, ये कौन से अधिनियम के अंतर्गत थी? उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम। कौन सा अधिनियम? उन्नीस सौ उन्नीस अधिनियम जो था उसी के आधार पर ये सारी व्यवस्थाएं लागू की गई थी। और अगला क्वेश्चन हमारा यहीं पे है, केंद्र में कौन सा एक्ट द्विसदनीय विधायिका लाया? अभी देखो हम लोगों ने पढ़ा था उन्नीस सौ उन्नीस का जो अधिनियम था उसी के द्वारा केंद्र में जो है द्विसदनीय विधायिका लागू की गई थी, तो इसका आंसर जो हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट। कौन सा? उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट। अगला क्वेश्चन हमारा है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव उन्नीस सौ उन्नीस की क्या प्रमुख अनुशंसा थी? इसकी जो प्रमुख विशेषता थी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव, इसकी विशेषता थी प्रांतीय शासन पर जन सामान्य का सीमित नियंत्रण। जो ऑप्शन ए हमारा है वो क्या सही हो जाएगा। और क्वेश्चन अगर यही पूछ लिया जाए कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव कब पारित हुआ तो बताएंगे उन्नीस सौ उन्नीस में। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम की प्रस्तावना में निम्न बातें थी। प्रशासन में भारतीयों का संपर्क बढ़ाया जाए, स्वशासन की संस्थाओं का विकास किया जाएगा, या फिर दोनों सही हैं इनमें से जो ऑप्शन दिए गए या फिर उपरोक्त सभी गलत हैं। तो इसमें जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सी नंबर, क्योंकि जो दोनों ऑप्शन है वो दोनों सही दिए गए हैं। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम का मुख्य उद्देश्य प्रशासन में भारतीयों का संपर्क बढ़ाना तथा स्वशासन की संस्थाओं का विकास करना था, अर्थात उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना था। प्रशासन में भारतीयों के संपर्क के अंतर्गत वायसराय की कार्यकारी परिषद के छह सदस्यों में से कमांडर इन चीफ को छोड़कर तीन सदस्यों का भारतीय होना आवश्यक था। बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह के सुधारों को बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह के सुधारों की घोषणा को जाना जाता है। जो बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह के सुधारों की घोषणा जो हुई थी उसे हम लोग जानते हैं मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से। किससे? मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से। बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह के सुधारों को मॉन्टेग्यू सुधार के नाम से जाना जाता है। मॉन्टेग्यू ने बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह को कॉमन सभा से अंग्रेजी सरकार के उद्देश्य पर एक महत्वपूर्ण घोषणा की। उन्होंने कहा, महामहिम सम्राट की सरकार की नीति, जिसे भारत सरकार भी पूर्णतः सहमत है, यह कि भारतीय शासन के प्रत्येक विभाग में भारतीयों का संपर्क उत्तरोत्तर बढ़े तथा स्वशासी प्रशासनिक संस्थाओं का धीरे धीरे विकास हो, जिससे अधिकाधिक प्रगति करते हुए उत्तरदायी प्रणाली भारत में स्थापित हो और यह अंग्रेजी साम्राज्य के विभिन्न अंग के रूप में आगे बढ़े।
निम्नलिखित में कौन सा एक सही है? भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 ने मूल अधिकारों को प्रश्रय दिया था। अगस्त प्रस्ताव 1940 ने मूल अधिकार शामिल किए थे। क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बयालीस ने मूल अधिकारों का प्रश्रय दिया था। अब यहाँ बताना कौन सा ऑप्शन इसमें सही है, तो इसमें जो सही आंसर दिया गया है वो हमारा ए नंबर ऑप्शन जो है वो सही दिया गया है। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। सर्वदलीय सम्मेलन द्वारा नियुक्त नेहरू समिति 1928 ने जिस भावी संविधान के स्वरूप की संस्तुति की थी उसे मौलिक अधिकार निहित थे। सन उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन ने इस बात को स्वीकार किया कि भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों को लिखित गारंटी देना आवश्यक है। कैबिनेट मिशन ने अन्य बातों के साथ साथ मौलिक अधिकारों पर भी रिपोर्ट देने के लिए एक सलाहकार समिति के गठन की सिफारिश की। अब देखो यहाँ से कितने क्वेश्चन बनेंगे। एक क्वेश्चन तो यही बनेगा जो नेहरू रिपोर्ट थी वो कब प्रस्तुत की गई थी, बताएंगे 1928 में। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि जो कैबिनेट मिशन की गठन कब हुआ था, तो बताएंगे 1946 में। या फिर पूछा जाए कि कैबिनेट मिशन था वो भारत कब आया, तो बताएंगे 1946 में। और उसके तीन सदस्य थे। कितने सदस्य थे? तीन सदस्य थे इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है? देश के लिए लिखित संविधान, विधानमंडल के निर्वाचित एवं जवाबदेह प्रतिनिधि, एक संघ की योजना पर विचार, विधानमंडल के सरकारी सदस्यों का समावेश किया जाना। तो यहाँ पर जो इसमें पूछा गया है कि नहीं है तो वो हो जाएगा देश का लिखित संविधान। देश के लिए लिखित संविधान उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में नहीं बताया गया था कि देश का एक लिखित संविधान होना चाहिए। देश को एक लिखित संविधान देने का विचार सर्वप्रथम क्रिप्स मिशन में किया गया था। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा भारतीय रियासतों की एक अखिल भारतीय संघ की परिकल्पना की गई। इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में निर्वाचित प्रतिनिधि द्वारा लोकप्रिय मंत्रिमंडल बनाए गए। वे विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी थे। विधानमंडल में कुछ सरकारी सदस्यों का मनोनयन भी इस अधिनियम की विशेषता थी। अब एक पॉइंट यहाँ पे और नोट कर लीजिए कि जो क्रिप्स मिशन का गठन कब हुआ था, तो बताएंगे हम लोग उन्नीस सौ बयालीस में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस में। अगला क्वेश्चन हमारा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को किसने दासता का एक नया अधिकार पत्र कहा था? दासता का अधिकार पत्र कहा था 1935 के एक्ट को जवाहरलाल नेहरू ने। किसने? जवाहरलाल नेहरू ने। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे दासता का नया अधिकार पत्र और अनैच्छिक, अप्रजातांत्रिक और अराष्ट्रवादी संविधान की संज्ञा दी। जिन्ना ने इसे पूर्णतः सड़ा हुआ, मूल रूप से बुरा और बिल्कुल अस्वीकृत बतलाया। क्रिप्स मिशन को उत्तर तिथि चेक की संज्ञा गांधी जी ने दी थी। अब देखो यहाँ से कितने क्वेश्चन बनेंगे। अब यहीं पे अगर पूछ लिया जाए जो उन्नीस पैंतीस का जो अधिनियम था उसको जिन्ना ने क्या कहा था? जिन्ना ने कहा था पूर्णतः सड़ा हुआ, मूल रूप से बुरा और बिल्कुल अस्वीकृत बतलाया था। वहीं जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था? दासता का एक नया अधिकार पत्र कहा। और एक पॉइंट ये यहाँ पे ये नोट कर लीजिए, जो क्रिप्स मिशन था उसको महात्मा गांधी ने क्या कहा था? महात्मा गांधी ने उसको कहा, क्रिप्स मिशन को कहा था उत्तर तिथि चेक। क्या कहा था? उत्तर तिथि चेक कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित किया था? जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित किया गया था ब्रिटिश संसद के द्वारा, वो किया गया था जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। कब किया गया? जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। भारतीय स्वतंत्रता विधेयक 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया, जिसे 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित कर दिया गया और सम्राट के हस्ताक्षर के पश्चात उसी दिन यह अधिनियम परिवर्तन में आ गया था। अब देखो यहाँ पे संसद में कब पेश किया गया? 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को पेश किया गया। और पारित कब किया गया? 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया और उसी दिन क्या किया गया था? इसी, उसी दिन उसको लागू भी कर दिया गया, अधिनियम परिवर्तन में आ गया था। भारतीय संविधान के वृहद होने के कारण है, भारतीय संविधान के वृहद होने के कारण है, इनमें अनेक संविधानों के अनुभव समाविष्ट हैं, इसमें विस्तृत प्रशासकीय प्रावधान है, यह एक बड़े देश से, देश के शासन से संबंधित है या फिर इसमें संघ तथा राज्य सरकारों का संविधान है। तो यहाँ पे इसमें जो आंसर दिए गए हैं उनमें से एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हैं। तो यहाँ पे हम लोग इसको देखो, इसकी व्याख्या देखते हैं हम लोग यहाँ पे। भारतीय संविधान के वृहद होने में किसी एक कारण को मानना युक्ति संगत नहीं है। विभिन्न देशों को संविधानों से प्राप्त अनुभव, अनेक प्रावधानों की स्पष्टता के लिए विस्तृत प्रशासकीय निरूपण, देश की विशालता और जटिल समस्याओं के निराकरण के लिए विस्तृत प्रावधानों को उल्लेख तथा संघ और इकाइयों के लिए अलग अलग संविधान न होकर एक ही संविधान होना इत्यादि कारण भारतीय संविधान को विश्व का सबसे विशाल संविधान बनाते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था? अंतरिम सरकार का गठन हुआ था सितंबर 1946 में। 2 सितंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अंतरिम सरकार का गठन किया गया। इसमें प्रारंभ में मुस्लिम लीग शामिल नहीं थी, किंतु बाद में 26 अक्टूबर 1946 को मुस्लिम लीग के पाँच सदस्यों को शामिल करते हुए अंतरिम सरकार का पुनर्गठन किया गया। और अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, देखो यहाँ पे सूची फर्स्ट दी गई है और यहाँ पे सूची सेकंड दी गई है। अब क्या करना है, इनको मैच करना है। जैसे कि यहाँ पे भारतीय परिषद अधिनियम 1909, अब इसमें से क्या व्यवस्था लागू की गई, तो इसमें जो प्रांतीय स्वायत्तता थी वो लागू की गई थी इसी के द्वारा। तो यहाँ पे जो हमारा फोर्थ नंबर है सॉरी, ये जो इसमें से देखो थोड़ा, यहाँ पे देखो थोड़ा मिस्टेक हो गई। यहाँ पे जो पहला दिया गया ऑप्शन कि भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, इससे कौन संबंधित है? इससे संबंधित है लॉर्ड मिंटो। कौन संबंधित है? लॉर्ड मिंटो संबंधित है और इसे मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद अगला इसमें से बी नंबर ऑप्शन जो है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, इसके द्वारा क्या हुआ था? प्रांतीय स्वायत्तता लागू की गई थी। उसके बाद लखनऊ समझौता जब ये कब हुआ था? उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। और भारत शासन अधिनियम इसके द्वारा क्या हुआ था? द्विशासन पद्धति का आरंभ हुआ था। और ये भारत शासन अधिनियम जो था क्या हुआ इसके द्वारा द्विशासन पद्धति पद्धति का प्रारंभ हुआ था। तो इसमें से जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा D number three four two one. भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ माले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस द्वारा बाह्य रूप से प्रांतों को स्वायत्तता दी गई थी, परंतु वास्तव में समस्त कार्यकारी शक्तियाँ गवर्नर के पास थी। लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह में कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग में हुआ था। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ नौ उन्नीस सौ उन्नीस द्वारा प्रांतों में द्विशासन पद्धति का आरंभ हुआ था। एक नए संविधान के अंतर्गत भारत को संप्रभुता संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के रूप में घोषित करने के लिए 26 जनवरी के दिन क्यों चुना गया? तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी के दिन, 26 जनवरी के जो दिन था वो इसलिए चुना गया था। इसी दिन 1930 में कांग्रेस ने देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया था, इसलिए जो 26 जनवरी के दिन था चुना गया था। भारत को संप्रभुता संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य 26 जनवरी 1950 को घोषित किया गया, क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुए संकल्प के आधार पर 26 जनवरी 1930 को प्रथम बार पूर्ण स्वराज दिवस मनाया गया था। अब देखो यहाँ से कितने क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन तो यही बनेगा कि जो भारत को लोकतांत्रिक गणराज्य कब घोषित किया गया, तो बताएंगे हम लोग 26 जनवरी 1950 को। और उसके बाद लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। और प्रथम बार जब पूर्ण स्वराज कब मनाया गया, तो बताएंगे हम लोग 26 जनवरी 1930 को मनाया गया। और जो 26 जनवरी 1930 को प्रथम बार जो पूर्ण स्वराज मनाया गया था, इसीलिए यहाँ पे 26 जनवरी को, इसीलिए 26 जनवरी को जो है स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी। माउंटबेटन योजना आधार बनी, माउंटबेटन योजना आधार बनी थी देश के विभाजन का। किसका? देश के विभाजन का।
तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को लॉर्ड माउंटबेटन ने अपनी योजना प्रस्तुत की, जिसमें दोनों डोमिनियन भारत और पाकिस्तान की राजनीतिक समस्या के समाधान के लिए देश के विभाजन को आवश्यक माना गया। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे दिया गया है, जैसे यहाँ पे दिया गया है सूची फर्स्ट अधिनियम यहाँ पे है और यहाँ पे सूची सेकंड में प्रमुख प्रावधान दिए गए हैं। अब यहाँ पे पहला है भारतीय परिषद अधिनियम अट्ठारह सौ बानवे। अब इसके द्वारा क्या हुआ था, यहाँ पे पहला जो दिया गया है जैसे कि भारतीय परिषद अधिनियम अट्ठारह सौ बानवे, इसके द्वारा क्या हुआ था, इसके द्वारा जो इसमें व्यवस्थापिका के सदस्यों को प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया। तो यहाँ पे जो हमारा थ्री नंबर है इसको थ्री से मैच करेंगे। उसके बाद भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ नौ के द्वारा, द्वारा क्या हुआ था, इसमें से प्रांतीय व्यवस्थापिकाओं में गैर सरकारी बहुमत का प्रावधान किया गया। उसके बाद जो सी नंबर हमारा है इसमें से ये भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत सरकार उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा क्या हुआ था, द्विसदनात्मक केंद्रीय व्यवस्थापिका का प्रावधान किया गया, द्विसदनात्मक केंद्रीय व्यवस्थापिका का प्रावधान किया गया। और उसके बाद जो अगला हमारा है इसमें से भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, इसको द्वारा क्या हुआ, इसके द्वारा केंद्र में द्वैध शासन की व्यवस्था की गई। एक बार फिर से देखते हैं हम लोग यहाँ पे एक एक पॉइंट देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के द्वारा क्या हुआ था, अठारह सौ बानवे के द्वारा व्यवस्थापिका के सदस्यों को प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया। उसके बाद अगला है भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ के द्वारा क्या हुआ, उन्नीस सौ नौ के द्वारा प्रांतीय व्यवस्थापिकाओं में गैर सरकारी बहुमत को शामिल किया गया। और उसके बाद भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा द्विसदनात्मक केंद्रीय व्यवस्थापिका लागू की गई और भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा केंद्र में द्वैध शासन लागू किया गया। तो इसके अनुसार जो हमारा सही आंसर हो जाएगा इसमें से बी नंबर वाला सही हो जाएगा। और देखो यहाँ पे नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, जैसे कि कथन ए में क्या है कि भारत का संविधान देश की आवश्यकता की पूर्ति करता है। उसके बाद कारण दिया गया इसको एक गृहीत संविधान कहा जाता है। अब यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं देखो इसमें बताना कि कौन सा ऑप्शन सही है, तो इसमें से जो सही आंसर हो जाएगा ए और आर, ए और आर दोनों सत्य हैं, परंतु आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारतीय संविधान के मूल स्रोत विदेशों के संविधान से ग्रहण किए गए हैं, जिसमें Britain, America, Japan, Germany, Canada एवं सोवियत संघ के संविधान प्रमुख हैं। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, भारत सरकार अधिनियम 1935 का संघीय भाग लागू नहीं हुआ क्योंकि, अब यहाँ बताना क्यों लागू नहीं हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा निर्धारित संख्या में देशी राज्य संघ में शामिल नहीं हुए थे।
भारत सरकार अधिनियम 1935 में यह अधिकथित शामिल था कि आधे राज्य संघ में शामिल होने के लिए सहमत होते तो भारत को एक संघ बनाया जा सकता है। भारत सरकार अधिनियम 1935 का संघीय भाग लागू नहीं हुआ क्योंकि निर्धारित संख्या में देशी राष्ट्रों ने संघ में शामिल होने से इनकार कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव पारित किया गया था बाईस जनवरी उन्नीस सैंतालीस को। बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। तेरह दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव सभा में प्रस्तुत किया। बाईस जनवरी उन्नीस सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा भारत को संविधान देने का उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया गया। अगला पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, भारत एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, एक प्रतिनिधिक लोकतंत्र है, एक लोकतांत्रिक समाज है, समाजवाद से बंधा हुआ है। अब यहाँ बताना इसमें कौन से ऑप्शन सही है, तो यहाँ जो चारों ऑप्शन दिए गए चारों ऑप्शन सही है, तो हमारा डी नंबर है जो है सही हो जाएगा। भारत एक लोकतांत्रिक एवं प्रतिनिधिक लोकतंत्र है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने की बात करता है। लोकतांत्रिक आधारित व्यवस्था में भारत एक लोकतांत्रिक समाज में परिणत हुआ है। उसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।